अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं, कैसे हैं आप सब? I hope you are doing well. तो आज आप देख रहे हैं वीक डे का व्लॉग और बच्चे दो चले गए हैं स्कूल और हस्बैंड भी ऑफिस चले गए हैं। और ऐसा होता नहीं कि मैं कभी यहाँ से गुज़रूँ तो बालकनी में ना खड़ी हूँ, इतना अच्छा लगता है। फूल वगैरह भी अब तो निकलना स्टार्ट हो गए हैं। और ये जो सामने आप पेड़ देख रहे हैं ना, खूब बड़ा वाला, ये तो पूरे ऑरेंज फ्लावर से लद जाता है। बस अब टाइम हो ही गया है इसका और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा होता है यहाँ से। सो जब भी मैं यहाँ से गुज़रती हूँ ना तो एक बार सुबह सुबह ज़रूर झाँक लेती हूँ बालकनी में। और यहाँ पे आरिज़ मियाँ भी उठ गए हैं और ब्रश वगैरह करने के लिए अब वॉशरूम आए हैं। आप लोग सोच रहे होंगे कि आज आरिज़ घर में कैसे है वीकडे के दिन। तो आरिज़ जो है ना वो गया था स्कूल और वहाँ से स्कूल से फ़ोन आया कि इसको लेके जाइए क्योंकि इसकी तबीयत जो ठीक नहीं है, लूज़ मोशन वॉमिटिंग वगैरह हो रही है। तो हस्बैंड जाके इसको ले आए थे स्कूल से और तब से ही जो है ना इस हमारे घर में सारे लोगों को बारी बारी जो है वो स्टमक फ़्लू हुआ है। मेरी भी आवाज़ से आप लोगों को पता चल रहा होगा कि तबीयत जो है वो नासाज़ है। सो इसीलिए मेरा व्लॉग आने में ना बहुत टाइम लग गया। मैं कब से सोच रही थी वॉइस ओवर करने के लिए, बट जो है वो तबीयत साथ नहीं दे रही थी। बहरहाल आज किसी सूरत से जो है वो मैंने हिम्मत करके एडिटिंग कर ली। तो तबीयत अच्छी हो चाहे ख़राब हो, घर के काम जो है ना वो किसी के लिए रुकते नहीं हैं और अगर ना करो ना तो पाइलअप होते जाता है। इससे अच्छा धीरे धीरे जो है वो करते रहना चाहिए। तो मैं जा रही थी नीचे आरिस को नाश्ता कराने के लिए, तो मैं सोची कि जल्दी से ऊपर से सब मैं क्लीन कर दूँ बेडशीट वगैरह, ताकि रूम जो है ना वो देखने में क्लीन लगेगा। बेड सही करने के बाद ये लिंट रिमूवर जो है ना वो एक दफ़ा मैं बेड पे ज़रूर चला देती हूँ। ये देखिए, दिखने में लगता है कि बेड साफ़ ही है, बट कितना कचरा रहता है। हालांकि हम सब नीचे ही रहते हैं, ऊपर बहुत ही कम आते हैं, बट फिर भी जो है बहुत ज़्यादा जो है वो बाल और छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स जो है ना वो आ ही जाते हैं। तो बस इसे जो है मैं क्लीन कर दूँगी, ये देखिए। और आज जो है ना मैं इसका एक स्पेशल सी जगह बनाने वाली हूँ। ये प्लास्टिक का डब्बा मेरे पास पड़ा हुआ था, तो प्लास्टिक का कंटेनर आपको पता है मैं ज़्यादा यूज़ करती नहीं हूँ किचन में, तो वैसे भी ये फेंका ही जाता, तो मैंने सोचा इससे अच्छा इसको रीयूज़ कर लेते हैं कहीं पे। तो मैंने सोचा कि लाओ ये लिंट रिमूवर रखने के लिए ना इसको परमानेंट जगह इसकी बना देते हैं। तो ये देखिए डबल साइडेड टेप से मैंने इसे चिपका दी हूँ। और यहाँ पे साइड टेबल है ना, उसके इस तरफ जो है काफ़ी जगह है, तो वहाँ पे डबल साइडेड टेप से मैंने इसे ये चिपका दी हूँ। अब ये गिरेगा नहीं और ऊपर से इसको मैं रख दूँगी। तो अब हरदम जो है ड्रॉर में इसे इसको ढूंढना नहीं पड़ेगा, ये उसकी परमानेंट जगह हो गई।
आरिस को नाश्ता कराने के बाद जो है ना मैं सोच रही थी कि थोड़ा सा अदरक लहसुन वगैरह पीस लेती हूँ। और अदरक लहसुन तो इस तरह से ख़त्म होता है जैसे पता नहीं कहाँ जाता है, कितना हम लोग खा रहे हैं। असल में इंडियन फूड में जो है ना वो बहुत ज़्यादा अदरक लहसुन का पेस्ट का यूज़ होता है। सो मेरी एक सब्सक्राइबर ने मुझे बताई थी कि मतलब लहसुन में ऑलिव ऑयल और सॉल्ट डाल के पीसेंगे ना तो उसका कलर चेंज नहीं होता है। तो तब से मैं यही करती हूँ। Thanks to that subscriber. एक आंटी थी बहुत ही प्यारी सी माशाल्लाह से, और बेटा बेटा करके उन्होंने मुझे मैसेज किया था यूट्यूब पे, तो मैं तब से वैसे ही करती हूँ। तो मेरा अदरक लहसुन का जो पेस्ट है ना वो काफ़ी दिन तक जो है ना बहुत अच्छा सा फ्रेश भी रहता है और कलर भी ना बहुत ही अच्छा रहता है। अब यहाँ पे थ्री थर्टी हो गया है और अफ़ान आ गया है स्कूल से। और आज है ना अफ़ान के स्कूल में ना कोमेमोरेशन डे था, सेलिब्रेशन। तो ये हर स्कूल में यूएई के सेलिब्रेट किया जाता है थर्टीएथ नवंबर को। तो बस आज अफ़ान को ना यूएई फ्लैग कलर की शर्ट पहन के जानी थी।
वालेकुम अस्सलाम। How was your day?
Good. भूख लगी है खाना दो, भूख लगी है खाना दो, भूख लगी है खाना दो।
लो।
Wow, shrimps.
आज है ना मैंने लंच के लिए ना कुछ भी बनाई नहीं हूँ। असल में कल रात का जो लेफ़्ट ओवर श्रिम्स था ना वही मैंने इस टाइम दोपहर में चला दी हूँ। अब फ्रेश जो है ना वो रात में मैं बनाऊँगी। इस टाइम जो है ना यहाँ पे मैं सिलाई कर रही हूँ। फलक का एक कुर्ता रेडीमेड लेके आई थी और रेडीमेड कुर्ते तो आप लोगों को पता ही है कि किस तरह से होते हैं। अगर पतली दुबली लड़कियां हैं तो उसको जो है ऑल्ट्रेशन किए बगैर जो है वो पहन ही नहीं सकते हैं। फलक के है ना सारे कपड़ों में कुछ न कुछ ज़रूर ऑल्ट्रेशन करना पड़ता है। कभी कमर टाइट करनी पड़ती है तो कभी जो है शोल्डर्स छोटा करना पड़ता है। इसलिए जो है ना मैं सिलाई का डब्बा, सिलाई की मशीन रखी रहती हूँ घर में। सिलाई के डब्बे में ना ये कपड़ा मुझे दिखा तो याद आया मुझे कि लास्ट ईयर जो है ना फलक के स्कूल में था कि बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट बनाना है। तो कॉटन के कपड़े से ना हल्दी का कलर डाल के जो है वो मैंने ये टाई एंड डाई की प्रिंट बनाई थी, बॉईल करके पानी में हल्दी वगैरह डाल के। और यहाँ देखें फाइनली जो है वो कुर्ता पहन के फलक रेडी हो गई है। और ये कुर्ता जो है ना मैंने सोची कि जीन्स के साथ जो है वो अच्छा लगेगा, लॉन्ग कुर्ती टाइप। तो आप लोग बताइएगा कि कैसा लग रहा है। यहाँ ज़ईम भी आ गया है, साढ़े चार बज रहा है।
अफ़ान को देख के ना आरिस भी ज़िद करने लगा कि मुझे भी यूएई की नेशनल फ्लैग वाली शर्ट पहननी है। आज आरिस को भी यही पहन के जाना था स्कूल, बट आरिस तो स्कूल गया ही नहीं। और यहाँ पे ना मैं प्रोबायोटिक पिला रही हूँ आरिस को, और पेट के अंदर जो भी बैक्टीरिया वगैरह है ना वो इससे फ्लश हो जाएगा, तो ज़्यादा कुछ दवा नहीं है, शुक्र है। बाकी है।
अम्मा, जब यहाँ तक one two three four five यहाँ तक हो जाएगा, अहमद
हाँ, तब तुम अच्छे हो जाओगे। अच्छा। हाँ? घर में है ना इतने सारे पेपर्स जमा हो गए थे, तो कब से मैं सोच रही थी कि आके जो है ना यहाँ पे डिस्पोज़ कर दूँ पेपर्स वगैरह। तो बस अभी हम लोग यहीं आए हैं और ये घर के बिल्कुल सामने ही है, तीन सेक्शन अलग बना हुआ है। तो फलक ने ना यहाँ पे जैसे ही डाली ना तो आरिस एकदम ज़िद करने लगा कि उसको जो है ये कड़ी खोल के और उसके अंदर जो है तब डालना है पेपर। तो मैंने बोली कि जैसी तुम कड़ी खोलोगे सारा कचरा तुम्हारे ऊपर गिर जाएगा, लेकिन नहीं, उसको वही ज़िद थी कड़ी खोल के ही उसको डालना है, ऊपर से नहीं डालना है। किसी सूरत से जो है मैं आरिस को मना के फाइनली घर आ गई हूँ। और अब जो है ना चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ। तो मैं Bhuna Aalu बना रही हूँ dhaba style, और साथ में जो है ना मैं पूरी बनाऊँगी roti maker में। तो पूरी के लिए ना आटा गूंदने के लिए सबसे पहले मैं रख देती हूँ ताकि आटा अच्छा सा गूंद के सेट हो जाए। तो बस उसके अंदर आटे में घी और सॉल्ट ऐड करने के बाद उसको हम लोग गूंद देंगे। तो आटा हमेशा जो है ना वो मैं roti maker में गूंदती हूँ, चाहे वो रोटी के लिए हो या पूरी के लिए। अब यहाँ पे आलू की तैयारी करते हैं। तो पैन में मैंने ऑयल गरम कर ली हूँ और उसके बाद मैंने उसमें डाल दी ज़ीरा। ज़ीरा जैसी क्रैकल होने लगा ना तो उसके अंदर प्याज डालना है, छोटी छोटी डाइस्ड ऑनियंस। और यहाँ पे ना मैंने दो बड़े साइज़ की ऑनियन ली थी। अब ऑनियन को ना बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, गोल्डन। तो यहाँ पे ऑनियंस जो हैं वो गोल्डन हो गए हैं और इसके अंदर जो है अब मैं छोटा छोटा कटा हुआ अदरक और लहसुन डाल दूँगी। इसके अंदर पेस्ट नहीं पड़ता है, खड़ा ही खड़ा सब पड़ेगा। तो बस अब इसको भी जो हम लोग को थोड़ा सा भून लेना है गोल्डन होने तक। और जब तक ये यहाँ भून रहा है ना, मैं यहाँ पे एक मिक्सचर प्रिपेयर कर रही हूँ। तो दो टेबलस्पून मैंने ली हूँ दही और वन टीस्पून कोरिएंडर पाउडर, वन टीस्पून ही टर्मरिक पाउडर मतलब हल्दी। और यहाँ पे मैंने कश्मीरी रेड चिली पाउडर ली हूँ ताकि उससे कलर अच्छा आएगा, तो वो मैंने वन एंड हाफ़ टी स्पून ली हूँ। आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिएगा मिर्चा और नमक। अब बस इसको हम लोग मिक्स कर देंगे। ये इसलिए कि दही फटे ना, इसलिए हम लोग एक साथ यहाँ मिक्स करके रेडी करके इसको रख देंगे। यहाँ पे देखिए ऑनियंस हो गए हैं और बस इसके अंदर हम लोगों को ये बैटर डाल देना है दही वाला जो हम लोग ने मिक्स करके रखा था। और गैस एकदम स्लो रहेगी वरना दही ना वो फटी फटी सी हो जाएगी। तो बस अब इसको हम लोग मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद है ना थोड़ा सा मैंने इसमें ग्रीन चिली का पेस्ट भी ऐड करी हूँ ताकि ना ये आलू वाला जो मतलब भुना आलू बनता है ना ढाबा स्टाइल का, ये थोड़ा सा तीखा रहेगा ना, चटपटा रहेगा तो अच्छा लगेगा। तो इसलिए थोड़ा सा रेड चिली और ग्रीन चिली दोनों भी मैंने ऐड करी हूँ। अब इसको यहाँ पे भूनने के लिए हम लोग छोड़ देंगे ढक्कन लगा के। और ये देखिए थोड़ी देर के बाद ये बिल्कुल रेडी है। और यहाँ पे मैंने दो टोमेटो जो है ना उसको पेस्ट बना ली थी और बस वो मैंने मिक्सर में पीस के डाल दी हूँ। और साथ में ना वन टीस्पून भर के जो है वो धनिया पाउडर ऐड करी हूँ और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अच्छा, एक चीज़ इसमें और पड़ती है, वो है वन टीस्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। लेकिन है ना मेरे पास भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ख़त्म हो गया था, मुझे एकदम याद ही नहीं रहा, तो बिना ज़ीरा पाउडर के मैंने बना दी। अगर आप डालेंगे तो और भी अच्छा रहेगा। अब बस इसको हम लोग भूनने के लिए छोड़ देंगे और जब तक यहाँ पे ये भून रहा है दूसरी तरफ हम लोग जो है ना एक और प्रिपरेशन कर लेते हैं। पैन पे मैंने डाल दी हूँ मक्खन और इसके अंदर जो है ना हम लोग वेजिटेबल सौटे करेंगे। तो जो मज़ा मक्खन में है ना वो तेल में नहीं है, तो इसलिए जैसे ही मक्खन पिघल जाएगा तो लंबे लंबे ना स्लाइस्ड ऑनियंस हम लोग को डालना है और साथ में शिमला मिर्च डालना है। अगर आप चाहें ना तो तीन कलर की शिमला मिर्च भी ले सकते हैं, मगर आप लोग अक्सर बोलते हैं कि तीन कलर की शिमला मिर्च की क्या ज़रूरत है, तो इसलिए मैंने आज एक ही डाली हूँ ग्रीन कलर की। अब बस इसको हम लोग को तेज़ आंच पे भूनना है, आंच धीरी नहीं करेंगे। और ये देखिए यहाँ पे मैंने आलू बॉईल करके रखी थी, तो ये तीन बड़े साइज़ के आलू हैं और बॉइल्ड है और ये कट हैं छोटे छोटे। अब बस हम लोग इसको तेज़ आंच पे भूनेंगे और ना इसमें थोड़ा सा क्रंचीनेस रहना चाहिए। और उसके बाद वो जो मसाला रेडी हो गया था, ज़्यादा टाइम तो लगता है नहीं उस मसाले को भूनने में, तो बस जल्दी से वो मसाला रेडी हो गया और उसको हम लोग ने डाल दिए आलू में। और इसको हम लोग बस थोड़ी देर भूनेंगे कि आलू के अंदर भी ना थोड़े से मसाले जो है ना वो एब्जॉर्ब हो जाएं और आलू में भी ना अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो पैन में भी जो पानी डाल के मैंने खंगाल दी हूँ और ऊपर से अब मैंने डाल दी हूँ कसूरी मेथी। बस अब इसको एक मैं दे दूँगी अच्छा सा मिक्स और उसके बाद इसको पकने के लिए बस दो से चार मिनट रखूँगी, मैक्सिमम पाँच मिनट। और उसके बाद हमारा आलू है वो रेडी है, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं, बहुत जल्दी रेडी होता है। अभी पाँच मिनट के बाद जो है ना आलू की शक्ल दिखाऊंगी। यहाँ पे ना मैंने तेल रख दी हूँ गर्म होने के लिए। जब तक यहाँ पे तेल गर्म होगा ना दूसरी तरफ हम लोग जो हैं वो अपनी पूरी रेडी कर लेंगे।
अच्छा, आप लोगों को पता होगा कि मैं अपने जो कंटेंट है ना वीडियो का, वो अपने कमेंट सेक्शन में से उठाती हूँ। तो मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे ये roti maker के ऊपर। सो ये देखिए, मैं आपको डिटेल में बताऊँगी आज इसके बारे में पूरा। यहाँ पे मैंने फलक को बैठा दी हूँ कि तुम मुझे जो है वो पेड़ा बना के दो। तो roti maker में रोटी बनाने के लिए पेड़ा जो होता है ना, वो इस तरह से हम लोग को फ्लैट बनाना होता है, गोल नहीं बनाना है, नहीं तो रोटी जो है ना वो टेढ़ी मेढ़ी होगी। और उसका आटा जो है ना वो भी थोड़ा सा लूज़ ही रहता है। और पहले से हम लोग बना के इस तरह सेट करके रखेंगे ना तो बहुत ही अच्छे से रोटी बनेगी। तो उसको मैंने कवर कर दी हूँ गीले कपड़े से ताकि पपड़ी ना जमे रोटी के ऊपर। फलक पूछ रही है अब मैं क्या करूँ। ये जो मेरा roti maker है ना, ये ऑटोमेटिक है, मतलब अपने आप ही इसमें जो है गर्म और ठंडा होता रहता है, एडजस्ट करता है ये टेम्परेचर अपने हिसाब से। तो सेंटर के थोड़े से पीछे हम लोगों को रखना है पेड़ा और तब हम लोग इस तरह से प्रेस करेंगे। तो ये देखिए, सुहारी के लिए तो बस इतना ही सेकना है, एक तरफ इस इधर और एक तरफ उधर। अब मैं रोटी के लिए आपको बताती हूँ पहले। ये देखिए, इस तरह से हम लोगों को ऐसे दबाना है थोड़ा सा अच्छी तरह से। तो ये देखिए, जितना बड़ा आप लोग पेड़ा रखेंगे उतनी बड़ी रोटी बनती है। तो हमारे यहाँ बहुत बड़ी बड़ी रोटी नहीं बनती है। तो ये देखिए, इस तरह से सेक लेना है एक तरफ से और उसके बाद हम लोग उसको टर्न कर लेंगे। अब यहाँ पे भी ना अपने आप ये थोड़ी सी पकती रहेगी और जब आप देखेंगे कि इसके अंदर बबल्स आने लगे हैं ना, तो फिर इसको टर्न करके धीरे से ढक्कन ऊपर का बंद कर दीजिए, खुद ब खुद रोटी फूल के आ जाएगी सामने। देखा कितनी अच्छी सी फूली, एकदम गुब्बारे की तरह से। और इतनी गर्म रोटी है ये कि मतलब हाथ से नहीं संभल रही थी। एक और मैं आप लोग को दिखाती हूँ। ये देखिए, पीछे की तरफ थोड़ा सा रखना है, बहुत पीछे नहीं। और उसके बाद हम लोग इसको दबा के उठाएंगे, थोड़ी देर एक तरफ सेकने देना है, उसके बाद दूसरी तरफ सेकेंगे। और जैसे ही जो है बबल्स आने लगेगा, बस हल्का सा प्रेस करना है, अपने आप ही फूल जाती है और पूरी रोटी की तरह फूलती है। ये देखिए, गब्बर सिंह की तरह फूल रही है। सो ये तो हो गया रोटी। और यहाँ पे ना अब मैं सुहारी की तैयारी कर रही हूँ, मतलब पूरी की। तो पूरी को इतना कुछ सेकने की ज़रूरत नहीं है, वो तो और जल्दी बनती है, बस उसको दोनों तरफ से सेकना है खाली हल्का हल्का सा। तो यहाँ पे ना मेरी सारी पूरी रेडी हो गई थी। और यहाँ देखिए आलू भी पूरा रेडी हो गया है और मैंने धनिया की पत्ती से गार्निश कर दी हूँ। और यहाँ पे हस्बैंड भी ऑफिस से आ गए थे और ज़बरदस्त किस्म की उनको भूख लगी थी और आलू की महक भी पूरी बाहर तक आ रही थी। मेरी पूरी और आलू दोनों भी रेडी थे। मैं इन्हीं का वेट कर रही थी कि ये आए तो गरम गरम पूरी छानूँ, क्योंकि जो है ना ठंडी तो अच्छी नहीं लगती है। तो बस यहाँ पे ना हस्बैंड बोले कि लाओ मैं छानता हूँ, बाकी तुम तैयारी करो और स्ट्रेनर वगैरह रखो। तो इसी में हम लोग छानेंगे पूरी।
अच्छा, बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि मतलब आपका roti maker किस ब्रांड का है, तो वीडियो में आपने देखा होगा सुपर एशिया ब्रांड का है। और ये जो है ना मैंने ग्लोबल विलेज से ली थी। कुछ लोग पूछ भी रहे थे कि ग्लोबल विलेज क्या कोई शॉप है, ये शॉप नहीं है। यहाँ पे मतलब एक फेयर लगता है दुबई में साल में एक बार, और उसके अंदर बहुत सारे पवेलियंस रहते हैं। तो उसके अंदर जो है ना एक पवेलियन के अंदर से मैंने ये roti maker ली थी, तो बहुत ही अच्छा मतलब है। एक चीज़ आप लोगों को नोट करनी है कि मतलब जो है ना वो ग्रेनाइट का होगा ना तो नॉन स्टिक तो अच्छा रहेगा, तब रोटी जो है ना वो बहुत अच्छी बनती है उसके अंदर। वैसे मैं जो है ना वो roti maker में रोटी नहीं बनाती हूँ, मुझे तो तवे पे ही जो रोटी है ना वो सही लगती है। तो कभी-कभी फॉर अ चेंज के लिए ठीक है, बट सुहारी तो हमेशा मैं roti maker में ही बनाती हूँ, बहुत ईजी हो जाती है। और यहाँ देखिए आरिस जो हैं वो चढ़ गए हैं अपने काम पे। हम लोग यहाँ किचन में रहेंगे तो वो भी साथ ही साथ रहेगा। और यहाँ देखिए गरम गरम पूरी बनती जा रही थी, छनती जा रही थी, और ज़ईम जो है ना वो खाना स्टार्ट कर दिया था। और साथ में ना मैंने चावल वगैरह नहीं बनाए थे, क्योंकि पूरी और आलू अपने आप में ही जो है ना एक बहुत ही मज़ेदार डिश हो जाती है कि इसके साथ चावल वगैरह की ज़रूरत नहीं है। तो फिर ठीक है फ्रेंड्स, आज का व्लॉग मैं यहीं एंड करती हूँ। और ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, और चैनल को पहली बार देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा। And I am really very sorry for posting the video very late. मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।